बिग बॉस के घर के अंदर हो चुकी है एंट्री पारस छाबड़ा की और आते ही रुबीना से पूछा है उन्होंने बहुत ही डिफिकल्ट क्वेश्चन। बताती हूँ क्या। हे गाइस, मेरा नाम है यशी, आप देख रहे हैं Bollywood spy. Like, subscribe and hit the bell icon और मुझे भी फॉलो कर सकते हैं मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पर जो कि है ड्रामा डॉट डीवा के नाम से। दरअसल यहाँ पर पारस छाबड़ा रुबीना से क्वेश्चन पूछते हुए नजर आए और उन्होंने ये पूछा कि आपके हिसाब से इस घर की नागिन कौन है। रुबीना ने हंसते हुए मुस्कुराते हुए जवाब दिया कि अर्शी है, क्योंकि अर्शी अपने आप को नागिन ही बोलती थी और कहती थी कि मैं सबको डस जाऊंगी। कहीं ना कहीं पारस छाबड़ा शायद जैस्मिन का नाम जो है वो रुबीना के मुंह से सुनना चाहते थे, क्योंकि जिस तरीके से जैस्मिन घर के अंदर एंटर हुई हैं काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव नज़र आ रही हैं। इनफैक्ट जब रुबीना रोई थी अभिनव के एविक्शन के बाद में, तब जैस्मिन ही थी जिन्होंने अभिनव को नॉमिनेट किया था। बहुत ही ज़्यादा अंगूर खट्टे हैं वाली वाइब आ रही है जैस्मिन से। वो बहुत सारे लोगों का खेल भी बिगाड़ने में लगी हुई हैं, तो ऐसे में वो सच्चाई की मूरत नहीं बल्कि काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव नज़र आ रही हैं। खैर, यहाँ पर रुबीना और पारस के बीच में जो कॉन्वर्जेशन हुई है उसका आंसर तो हमें चटपटा मिला नहीं, पर आप हमें बताइए कि क्या जैस्मिन ने वाकई में नागिन की तरह घर के अंदर एंट्री मारी है? क्या वो अली के अलावा सारे कंटेस्टेंट्स को डसने के लिए बैठी हैं तैयार और एक हफ्ते के अंदर क्या सबका काम तमाम कर देंगी? कहीं ऐसा नहीं हो कि वो अली का ही काम तमाम ना कर दे, you know, negative impression फैला करके। आप हमें बताइए what you think about this. देखते जाइए bollywood spy. मेरा नाम है Yashi. Do not forget to like, subscribe and hit the bell icon और मुझे भी फॉलो कर सकते हैं मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पर जो कि है ड्रामा डॉट डीवा के नाम से। Stay tuned.